हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएचयू में कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं आफ्टर सीयूईटी एग्जाम के लिए। यूजी और पीजी स्टूडेंट्स को अब क्या करना है बीएचयू में एडमिशंस के लिए, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं भी किया है, यूजी वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं, तो टेंशन आपको नहीं लेना है। जैसे ही आपका सीयूईटी यूजी का रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, बाद यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं। कब तक? जब भी आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा सीयूईटी यूजी का, उसके पांच दिन तक आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे सीयूईटी यूजी वाले स्टूडेंट्स के लिए। बीएससी एग्रीकल्चर हो गया, BSc bio, BSc maths, dairy technology, इन सभी कोर्सेज के लिए बच्चे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो। अब इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में एमएससी एग्रीकल्चर के कोर्सेज हो गए, सॉइल एंड वाटर का हो गया, एमबीए एग्री बिजनेस मैनेजमेंट के हो गए। अगर आपने इनके लिए सीयूईटी एग्जामिनेशन अटेम्प्ट किया था और बीएचयू में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पोर्टल आपका ओपन हो चुका है पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए आपको क्लिक here for registration पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको ये इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेनी है। Then इसके बाद एक्टिवेट your account आपको बाद में करना है, सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिल किया था उसमें आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिला होगा एनटीए की तरफ से, उसको एंटर कर देंगे और ये स्टेप्स आपको कंप्लीट कर लेना है। साइन अप कर लेंगे, then उसके बाद आपके ईमेल आईडी पे एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसको एक्टिवेट करने के बाद आप साइन इन कर लेंगे अपने ईमेल आईडी की सहायता से। ठीक है, लॉगिन करने के लिए आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड, जो आप पासवर्ड यहाँ पे सेट करेंगे उसकी सहायता से आप लॉगिन करके कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। अब इसमें करना क्या पड़ेगा आपको, आपकी जो भी बेसिक डिटेल्स हैं वो भरनी पड़ेंगी जो आपने फॉर्म में फिल किया था। उसके बाद आपको और क्या फिल करना पड़ेगा इसमें, आपका फोटोग्राफ, सिग्नेचर, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपकी यूजी की मार्कशीट, ठीक है, अगर आ गई है तो बर्थ सर्टिफिकेट हो गया। उसके अलावा आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है अगर कोई एप्लीकेबल है, अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है तो आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें टीसी और माइग्रेशन है तो उसको अप्लाई कर सकते हैं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट है तो उसको भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट, टीसी, माइग्रेशन या कैरेक्टर सर्टिफिकेट अभी नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, अभी आप अप्लाई कर दो, बाद में एडमिशन के टाइम पे भी आप डिक्लेरेशन दे के एडमिशन ले सकते हो। ठीक है, उसको आप अपडेट कर सकते हो बाद में भी। ठीक है, तो जो भी आपके पास अभी अवेलेबल है सर्टिफिकेट्स, उन सभी सर्टिफिकेट्स को यहाँ पे आपको अपने आईडी पे अपलोड कर देना है। ठीक है, तो ये आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और रजिस्ट्रेशन फीस भी आपको यहाँ पे पे कर देनी है, ज्यादा रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है। हम बात करें कब तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं पीजी प्रोग्राम्स के लिए, तो पीजी प्रोग्राम्स के लिए 16 जुलाई तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वीडियो में इतना ही, आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें जिन्होंने अपना सीयूईटी का एग्जामिनेशन अटेम्प्ट किया है। मिलता हूं मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi kranti यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।